हेलो स्टूडेंट्स, तो A M U exam, A M U entrance exam का फॉर्म आ चुका है और I am sorry कि मैं आपको लेट बता रहा हूँ, बट ये अभी टाइम है, uh, कोई हड़बड़ी की बात नहीं है। uh, अभी टाइम है फॉर्म भरने के लिए, तो मैं आपको थोड़ा डिटेलिंग दे दूँ। अगर आपने नहीं देखा हो तो आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा और कुछ चीज़ें मैं इंपॉर्टेंट बताऊँगा, तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि स्किप करेंगे तो कुछ चीज़ें छूट सकती हैं और आप कैसे लॉगिन करना है, कैसे साइन अप करना है, कैसे फॉर्म पे जाना है, ये सारी चीज़ें आप आपकी रह जाएंगी A M U के एग्ज़ाम्स के बारे में। और मैं इस पर प्रिपरेशन के लिए भी एक वीडियो डालने वाला हूँ, बट फिलहाल भी हम लोग फॉर्म की तरफ चलते हैं और फॉर्म कैसे फिल करना है और कैसे साइन अप साइन इन करना है वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। चूँकि मैं भी A M U का स्टूडेंट रह चुका हूँ तो मुझे थोड़ा सा इस बारे में आइडिया है और मैं जो भी आइडियाज़ होंगे वो आगे शेयर भी करूँगा आपसे। तो अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ठीक है। तो चलिए चलते हैं A M U exam controller पे। आप सर्च कीजिएगा गूगल में सबसे पहले तो A M you search करना है और जैसे ही आपको ये वाली वेबसाइट दिखे, आ, सामने आपको ये वेबसाइट <clears throat> दिख रही होगी A M U controller examination dot com से, ठीक है। तो इस वेबसाइट पे आपको क्लिक करना है। ये चेक कर लीजिएगा कि A M U, खास करके हम लोग क्या है सर्च करते हैं लेकिन हम लोगों को समझ में नहीं आता कौन सा जेन्युइन है। देखिए यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ, देखिए इस बॉक्स में आप ध्यान से देखिए, ये चीज़ होना चाहिए A M U controller exam dot com, ठीक है। ओके, चलिए इस पर क्लिक करते हैं। करते ही हमारे सामने एक पेज ओपन हो जाता है और इस पेज में आप देख सकते हैं Aligarh Muslim University, ये जामा मस्जिद है Aligarh Muslim University की। तो इस पर आपको यहाँ नीचे स्क्रॉल करने की जरूरत नहीं है, आप चाहे तो सीधा सीधा आप यहाँ पे जा सकते हैं। सबसे right most right upper part three lines दिख रही होंगी, तो इस थ्री लाइन पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। इस थ्री लाइन पे आप क्लिक करेंगे तो नीचे आपको काफ़ी ड्रॉप डाउन मिलेगा जिसमें होम एडमिशन, एग्जामिनेशन, स्कूल्स। तो आपको स्कूल के एग्जामिनेशन, क्योंकि अभी चूंकि नाइन्थ सिक्स फर्स्ट का फॉर्म आया है, क्योंकि अभी फर्स्ट टू नाइन्थ तक का ही फॉर्म आया है, तो हम क्या करेंगे कि स्कूल एडमिशन पे क्लिक करेंगे। इसमें दो ऑप्शंस मिलेंगे, स्कूल एडमिशन, स्कूल एग्जामिनेशन। चूँकि हम एडमिशन के सिलसिले में बात कर रहे हैं तो हम स्कूल एडमिशन एडमिशन पे क्लिक करेंगे और एडमिशन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ये आ, कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगे, जैसे application form two thousand twenty four twenty five. Form पे जाना है तो आप डायरेक्ट यहाँ से जा सकते हैं। फॉर्म पे जाने के लिए आपको जो है पहले साइन इन करना पड़ेगा। जैसे मैं क्लिक करके दिखाता हूँ, सबसे पहले मैं इसी पर क्लिक करके दिखा देता हूँ, ठीक है आपको इस पर, ठीक है। तो इस पर क्लिक करेंगे जैसे ही तो हम फॉर्म की तरफ, लेकिन उसके लिए देखिएगा साइन इन मांगेंगे आपसे। अब देखिए साइन इन करने के लिए आ रहा है ना यहाँ पे। अब चूंकि आपने तो साइन अप करा ही नहीं है अभी, तो हम क्या करेंगे उसके लिए देखेंगे जा करके इस थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे, इस थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे, ये सब फिर से ऊपर वाले थ्री लाइन पे क्लिक करना है, ठीक है। तो थ्री लाइन पे क्लिक किया तो दो ऑप्शन है, एक साइन अप और एक साइन इन। तो जैसे आप साइन अप पे क्लिक करिएगा तो आपके सामने फिर से एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। ये देखिए फॉर्म ओपन हो चुका है छोटा सा, इसको आप फिल कर लेना। जैसे ही फिल करेंगे तो आपका आपके जो आपकी ईमेल आईडी है आपका वो रहेगा यूज़र नेम, और उसके बाद आपका पासवर्ड जो है जो भी सेट करेंगे यहाँ पर पासवर्ड, वो पासवर्ड आपका रहेगा। जैसे है ना यहाँ पे लास्ट में आ रहा है पासवर्ड सेट करने के लिए, तो ये आप यहाँ पे पासवर्ड सेट कर सकते हैं, फिर कंफर्म पासवर्ड कर सकते हैं, ठीक है। उससे पहले कुछ चीज़ें हैं जैसे ईमेल एड्रेस है, confirm email address, mobile number, Aadhaar number, ठीक है, ये date of birth, last name, first name, ये सब फिल करना है। मतलब ये सिर्फ फॉर्मेलिटी है, यानी रजिस्ट्रेशन आपका एक तरह से। फिर जैसे ही हो जाए कंप्लीट, रजिस्टर कीजिएगा। जैसे रजिस्टर कीजिएगा I am not robot पे क्लिक कर देना आपको, और उसके बाद फिर यहाँ पे साइन इन पे क्लिक करना है। साइन इन पे जैसे क्लिक कीजिएगा आपके सामने फिर से ईमेल एड्रेस एंड पासवर्ड मांगेगा, लॉगिन मांगेगा। जैसे आप लॉगिन कीजिएगा, लॉगिन करते ही आप सीधा फॉर्म पे चले जाइएगा, ठीक है।
लेकिन इससे पहले हम बात करते हैं कि इसकी कुछ गाइडलाइंस है, कुछ गाइड होती है A M U की, ठीक है। तो उस गाइड की तरफ चलते हैं पहले। तो गाइड जनरली हमारे पास ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है guide to admission school two thousand twenty four and five twenty five, ठीक है। तो ये जो ये वाला सेक्शन जो है सेकंड वाला, ये गाइड का है, ठीक है। तो उसको गाइड को थोड़ा ओपन करते हैं, लास्ट डेट वगैरह, फीस, लास्ट डेट, ये सब चेक करते हैं क्या है। सिक्स और नाइन्थ के लिए जो है वो क्या क्या कंडीशंस हैं, ठीक है। तो चलिए एडमिशन की तरफ चलते हैं। ओके, मैंने एक्चुअली एक बार डाउनलोड कर रखा है तो ये वापस से <clears throat> मांग रहा है कि री डाउनलोड करने के लिए। तो अभी हम आ चुके हैं गाइड एडमिशन पे, guide to admission school two thousand twenty four and twenty five, class first six and ninth का है ये प्रोस्पेक्टस, नॉर्मली इसको हम कह सकते हैं। उसके बाद चलते हैं सीधा नीचे। अब ये कुछ कंटेंट्स हैं जिस जिसको आपको अगर पेज नंबर वाइज देखना है, सीधा आपको फॉर एग्जांपल आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन फॉर रूल्स देखना है तो पेज नंबर थ्री में चले जाइए, आपको रिफंड ऑफ फी देखना है तो पेज नंबर ट्वेल्व में। इस तरह से आपके पास एक कंटेंट मिल जाता है। लेकिन हम चलते हैं थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हैं, ठीक है, और देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। जैसे यहाँ पे आपको आपके सामने कुछ फ़ी जो है उसका जो चार्ट है, फ़ी चार्ट गिवन है कि एनुअल फीस कितनी है और पर इंस्टॉलमेंट क्या जाता है, ठीक है। उसके बाद फिर नीचे चलते हैं। ये सारे इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, वैसे तो कोई पढ़ता ही नहीं है, लेकिन आपको टाइम हो तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप उसको ज़रूर पढ़िए, एक एक चीज़ पढ़िए और एक एक चीज़ पढ़ के इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कीजिए यहाँ से। एप्लीकेशन कैसे कैसे फॉर्म भरना है इसमें यहाँ लिखा हुआ है, तो आपको अगर वैसी प्रॉब्लम हो आप यहाँ पे जाके पढ़ सकते हैं, ठीक है। डेस्क यहाँ से आपका कभी भी A M U में कॉन्टैक्ट करना हो तो आप <clears throat> इसका इस्तेमाल करके, हेल्प डेस्क का इस्तेमाल करके आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ईमेल I D, हर चीज़, एड्रेस वेड्रेस, फ़ोन नंबर सब है, ठीक है। चलिए अब चलते हैं फर्स्ट क्लास फर्स्ट के एडमिशन के बारे में। सबसे पहले available school for boys, S T S school है पहले, ठीक है, एस टी एस स्कूल है, M U A B के और अब्दुल्ला, ये तीन स्कूल है। और इसमें इनटेक मतलब जो सीट्स हैं वो दे रखी हैं थर्टी फाइव, थर्टी फाइव और सेवेंटी। अगर हम बात करें तो वन हंड्रेड फाइव और थर्टी फाइव ये हो गए वन हंड्रेड फोर्टी सीट्स, ठीक है। और एक और है R M P S A M U city school, forty five intake है इसके अंदर। तो कुल मिला के ये स्कूल है फॉर बॉयज़। अगर स्कूल गर्ल्स की बात करें तो नीचे फिर से आपको दिख रहा होगा तीन स्कूल और इधर दो स्कूल और, तो गर्ल्स की तीन फाइव स्कूल्स हो गए टोटल। और उसमें सीट्स आपके पास गिवन है, तो आप सीट देख लीजिए यहाँ से। एज लिमिट है, the candidate must be of the age of between five to seven years as on March thirty first and two thousand twenty four, that is the date of birth of the applicant must lie between the first of April first of April two thousand seventeen to the March. ये फर्स्ट के लिए कैटेगरी है, ध्यान रखिएगा, ये क्लास फर्स्ट के लिए, ठीक है। तो first April March two thousand seventeen से March thirty one two thousand you know thirty first March two thousand nineteen के बीच में होना चाहिए एज लिमिट। उसके बाद selection process through admission test, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये सिलेक्शन प्रोसेस। सिलेक्शन प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है थ्रू एडमिशन टेस्ट। एक तो एडमिशन टेस्ट होगा आपका, ठीक है, एक तो ये है कि एडमिशन टेस्ट होगा।
उसके बाद नेक्स्ट है हमारा the total merit will have the following components, मतलब रिटन टेस्ट होगा वो एट्टी फाइव मार्क्स का आपको दिख रहा होगा, और इन, uh, जो इंटरेक्शन होगा वो फिफ्टीन मार्क्स, मतलब इंटरव्यू फिफ्टीन मार्क्स का। Note, candidate shall be called for the interaction on the basis of the performance in the written test. Written test के परफॉर्मेंस पे ही कॉल किया जाएगा आपको इंटरेक्शन के लिए, that's interview के लिए, ठीक है। तो फर्स्ट क्लास के लिए सारी क्राइटेरिया है। टेस्ट पेपर डिटेल ये भी देख लीजिए आप। The written test shall comprise twenty five subjective and objective type questions on English, arithmetic, Urdu and G K. Arithmetic means यहाँ पे मैथमेटिक्स से रिलेटेड है, तो इन सब के क्वेश्चंस होंगे। एप्लीकेशन डिटेल यानी कि यहाँ पे अब लास्ट डेट क्या है, तो लास्ट डेट वैसे तो बेसिकली लास्ट डेट है इलेवेंथ ऑफ मार्च, लेकिन लेट फी के साथ एटीन्थ ऑफ मार्च तक आप कर सकते हैं। बट अगर अगर आप विदाउट लास्ट डेट करते हैं, लेट फी करते हैं, तो आपको छः सौ पचास यानी सिक्स फिफ्टी रुपीज़ करने पड़ेंगे टेस्ट के लिए फीस, और otherwise it will be nine fifty rupees, ठीक है, नाइन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। अब है correction application form. Application form में करेक्शन करना हो तो आप ट्वेंटी टू ट्वेंटी यानी ट्वेंटी ऑफ मार्च से लेकर के ट्वेंटी सेकंड ऑफ मार्च तक आप कर सकते हैं। एडमिट कार्ड आपको प्रिंटेड फॉर्म में मिलेंगे सेम वेबसाइट पर, ठीक है। बाकी सारी चीज़ यही same to same to same चीज़ ये क्लास सिक्स के लिए भी आप देख सकते हैं। स्कूल, उनकी वैकेंसी नहीं कितना खाली है, और सेम टू सेम चीज़ आप क्लास नाइन्थ के लिए भी देख सकते हैं नीचे आकर के, ठीक है। स्कूल्स अवेलेबल, सीट्स है, गर्ल्स के लिए भी दो स्कूल है नीचे। और उसके बाद फिर डेट क्राइटेरिया, एज क्राइटेरिया भी देख सकते हैं यहाँ से, यहाँ से सेम प्रोसेस यानी एडमिशन प्रोसेस देख सकते हैं। सेक्शन वन, सेक्शन टू, मतलब ध्यान से पढ़िएगा इस चीज़ को, खास करके क्लास नाइन्थ के बारे में। लास्ट डेट इसमें सेवन फिफ्टी रुपीज़ है without late fee and with late fee है वन थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़। तो ये सारे मेन डिटेल्स थे इसके बारे में, बाकी नाइन्थ, सिक्स्थ और फर्स्ट के बारे में, ठीक है। बाकी फॉर्म फिल कर लीजिए, अगर कोई प्रॉब्लम आती है फॉर्म फिल करने में प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि उस हिसाब से फिर एक वीडियो बन जाएगी ताकि बहुत लोगों की प्रॉब्लम जो अगर किसी को आती हो तो वो भी सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। बाकी आप लोग तैयारी करते रहिए, हो सकता अगर हो सकेगा तो मैं आपको ज़रूर से ज़रूर गाइड करूंगा वीडियो में। अगर आ, कुछ ना कुछ आइडियाज़ चाहिए मुझसे तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं उस पर जो है थोड़ा सा वीडियो बना दूँ आपके लिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you so much.